गईज नमस्कार दोस्तो आज हम बात करेंगे डाक सरकर के बारे में अगर आपको डाक सरकर है या आँखों के निचे काला घहर है तो दोस्तो इस वीडियों मैं कुछ टिप से बताएंगे जिसका मदब से अपने डाक सरकर हमेशा के लिए खतम कर सकते हैं आए जानते हैं इन में पूरी निंद ना ले पाना देर रात तक चक कर्ष काम करना आम बात हो गई इन्हीं और अन्य कुछ काणों से आखे के नीचे कालक गहरे बन जाती हैं आए इन समय से आउसे निजात पाने के लिए कुछ गहरे रूपचार करते दोस्ते अब देक्ट मैं चैनल जरूर करें के ऐसा ही वीडियो हम आप तक लाते हैं जिसके किसी परका के साइड इफेक्ट नहीं होता है हंडेड परशन आपको रिजर्ट पहुंचाता है बीना किसी साइड इफेक्ट कर टिप्स नमर और रात को सोने से पहले आँखों के काले गहरे पर बदाम का तेल ल आकर हलके हातों से मसाज करें सुबह उठने के बाद ठंडे पानी से चेहरा और आखों को दोले ऐसा कुछ दिन तक नीमित करने से आप आखों के नीचे के काले गहरे हंडेड परशन खतम हो जाएंगे टिप्स नमर टू रात को सोने से पहले वह दिन के किसी भी समय आप एक को रूई से आखों के नीचे एक्स्ट्रा वर्चित कोकोनुट वायल यानि नारिये का तेल अपने हलके हातों से मसाज करें कुछ घंटे तक ऐसा ही छुटने अक बाद अपने आखों को धोले ऐसा कुछ दिन तक करने से आपके काले घहरे खतम हो जाएंगे टिप्स नमर ठ अलू के रस को कॉटन बॉल की मदद से काले घहरे पर 20 मिनट तक लगा कर रखे फिर ठंडे पानी से धोले आपका डारक सर्का बहुत ही जल्दी खतम हो जाएगा आपको अलू कर रस को निकाल कर सुत्य कप्रेस अपने आखों के निचे लगाना है ऐसा करने से आपको काले घहरे बहुत ही जल्दी खतम हो जाएगा दोस्तों अभी तक मैं चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें क्योंकर ऐसा ही वीडियम आप तक लाते हैं टिप्स नूमर फोर ठंडे वा फ्रीजम रखी हुई खीरे के गोल सलाइन काट कर 10 म चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें टिप्स नूमर फाइब एक चमच टमाटर का रस में आधी चमच निम्बू का रस मिलाए और इसमें भीगी हुई रूई को 10 मिनट के लिए आँखों पर रखके फिर आँखों को धोले ऐसा कुछ दिन तक करने से आपको डाक सरकर खतम ह हो जाएगा आपको एक चमच टमाटर का रस लेना है एक चमच निम्बू कर दोनों को मिला कर अपने आँखों पर लगाना है ऐसे कुछ दिन करने से ही आपके आँखों के निचे कर टाक्स कर खतम हो जाएंगे दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें कि एकदम करेलो होता है और 100% आपको जट देता है किसी भी साइट इपक्त के बीना थैंक्स पर मो वाचिंग